बच्चों चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर और यहाँ पर स्टेटमेंट के क्वेश्चन आ रहे हैं, क्वेश्चन थर्टीन से शुरू हो रहे हैं, तो प्लीज़ आप इनको ध्यान से देखें और देखकर दूसरों को ज़रूर सिखाएं। मैंने यहाँ पर लिया mental math question bank class eight और आपके मैथ के अंदर भी ये सेकंड चैप्टर है और मेंटल मैथ के अंदर भी सेकंड चैप्टर दिया हुआ है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है, हमें इसको रीड करना है और अच्छे से समझना है, तभी हम इसको अच्छे से कर पाएंगे। देखिए व्हाट इज द नंबर, हमें वो नंबर फाइंड करना है। इसमें लिखा ना वो नंबर क्या है, which when added to ten time of itself gives two hundred seventy five. तो कहने का मतलब है कि जो भी नंबर है उसको उसके टेन टाइम्स में हमें वही नंबर ऐड कर देना है ताकि हमारा जो रिजल्ट आए वो टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव आए। ठीक है, तो वो नंबर फाइंड करना है, उसी नंबर का टेन टाइम्स और दोनों को ऐड कर दे तो टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव आता है। तो आइए करना शुरू करते हैं और यहाँ पर मैं बच्चों आपको दिखाता हूँ करके, और यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी मैंने पहले से लिख के रखा हुआ है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर, तो हम लेट कर लेते हैं बच्चों, यहाँ पर let the number equal to x. ठीक है, अब इसका टेन टाइम्स भी निकाल लेते हैं, ten times of the number equal to ten x हो गया, टेन टाइम्स मीन्स। ठीक है, अब यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करते हैं हम। देखिए समझ में आया, अब लिखा एडेड, अब अको इस नंबर को और इसके टेन टाइम्स को हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया, और रिजल्ट क्या आता है यहाँ पर लिखा टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव। इस तरीके से बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है। अब देखिए टेन एक्स और वन एक्स हो गए eleven x is equal to hundred seventy five. ठीक है, अब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है तो टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव इधर लिखेंगे और एक्स के साथ इलेवन मल्टीप्लाई की फॉर्म में इधर आकर ये डिवाइड की फॉर्म में आ गया। आइए डिवाइड कर लेते हैं, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू। अब ट्वेंटी सेवन में से ट्वेंटी टू माइनस करते तो फाइव रहता है और फाइव ये हो गया फिफ्टी फाइव, तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। तो यहाँ पर x की वैल्यू आ गई बच्चों ट्वेंटी फाइव। तो हमारा वो नंबर क्या होगा, वो नंबर होगा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देते हैं द नंबर इज ट्वेंटी फाइव. ठीक है बच्चों, ये आपका क्वेश्चन हो गया। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जरूर लिखें और इसमें से सीख कर दूसरों को सिखाएं। मिलते हैं अगले क्वेश्चन पर, तब तक के लिए धन्यवाद।